इस नियूज इस को स्पॉंसर्ट बाइ एल्दी मुसल हंड़ेट परसेंट अथेंटिक सप्लीमेंट स्टूड एड आशी फैशन स्टूडियो हिमालियन दिव्यां कल्यान संस्था की मासिक बैठक भूतनाथ मंदिर पडिसर में आयोजित की गई बैठक के अध्यक्षा दिव्यां कल्यान संस्था की अध्यक्षु हेमलता पठानिया ने की इस तोरब दिव्यां कल्यान संस्था की अध्यक्षु हेमलता पठानिया ने कहा की आज की बैठक में दिव्यांग जनों के मुद्दों को लेकर चर्चा की गई हेमलता पठानिय ने कहा कि हाल ही में बल क्षितर के गल्मा की रहने वाली दिव्यांग महिला के साथ फेदभाव का मामला देखने को मिला है उन्होंने कहा कि दिव्यांग महिला ने पंचायत में सरकाली योजना के तहट मकान बनाने के लिए अरजी दी थी और उसका लिस्ट में पहला नमबर आया था उन्होंने कहा कि जब महिला ने मकान का काले शुरू ही किया था तो उसका नाम लिस्ट से हटा कर किसी और को दे दिया गया उन्होंने जिला उपायुक्त से मांगी है कि इसकी जल से जल गहनता से चांश की जाए उन्होंने का की हाल ही में सुन्दनगर में एक मांतिक रूप से दिव्यांग बच्ची के साथ रेप का मामला सामने आया है उन्होंने का की दिव्यांग जनों के लिए अलग से कानुन तो बना दिये गए हैं लेकिन वह जमीनी स्थर पर कहीं भी नजर नहीं आते हैं उन्होंने दिव्यांग कलियान संस्था की तरफ से मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर और जिला उपायुक्त अरिदम चौधरी से मांगी है कि जल से जल मंदी में दिव्यांग जनों के लिए अलग से बोर्ट बठाया जाए ताकि दिव्यांग जनों को तुरंत न्याय मिल सके आग जो ही हमारी मासिक बैठक हो रही है और इस बैठक में सबसे पहले मैं चर्चा करना चाहूंगी कि हमारी मसलस्ता के पास एक मामला आया हुआ है जिसमें एक मेला हिमा देभी जो चाली प्रक्सदी भी आंगे और अर्जन जाती से स्वंद रखती है उसका उसकी पंचायत जो है गल मा पंचायत बढ़ती है विकास खंड बल बढ़ता है उसमें परधानिन के घर में आकर बोल के जाती है कि आपका नंबर पहले नंबर आपका मकान है और आप जो है इसका मटेरियल वगरा फिंकवादो और आपके काउंट भी जो है पैसा आ जाएगा उसके तुरा लोन इसका ख़ hap however कर दिया गए कि एक किसी का मकान है जो लेना नहीं चाहतें तो आफ जो हैं बेल्सके थरू इस में को ले सकते हैं तो मुझे तो नग रहे कि एक इसको आश्वासन दिया जा रहा है हो यह होगा की नहीं होगा यह तो बात की बात है लेकिन दिभ्यांगों के साथ ऐसा ब्यावार पंचायतों में भी हो रहा है और हर एक जगा हो रहा है तो हम अपने मानियों मुख्यमंत्री मोदेजी से मांग करते हैं रोध करते हैं कि दिव्यांगों के साथ पंचायतों में बहुत भेदबाब होता है उनके साथ बहुत अंदेखी की जाती है तो आ आप ऐसे दिव्यांगों के मामलों को प्राच्मिक्ता के अधार पर लें, ताकि दिव्यांगों के साथ ऐसी कोई भी आगे के रहा सी घठना ना हो। तो दूसरा हमारा यह है कि जैसे कि सुन्दनगर में एक मानसिक रूप से परिशान दिव्यांग लड़की के साथ रेप का मामला हमारे ध्यान में आया हुआ है, एक तरफ सरकार दिव्यांगों के लिए बहुत से कानून बना रही है, और कानून बने भी है, लेकिन ओजमीनी स काम नहीं हो रहा है, तो हम उपायुक्त मोदे से अनरोध करते हैं कि जो हमारा 2016 कानून बना है, जिस कमेटी की मैं भी मेंबर हूँ, लेकिन जमीनी स्तर पर इसमें काम नहीं हो रहा है, हमारा जो एक जज्ज जो इसमें होता है, अलग से होता है, वो नेकुत किया जाए यहा है, लेकिन वो अपने स्तर पर जितना उनके दाइरे में आता है, वो उतने ही काम कर पाते हैं, तो हम चाहते हैं कि जो ऐसे कृत्ते दिव्यांगों के साथ करते हैं, उनको जो सजा का प्रावधान है, वो सजा उनको मिलनी चाहिए के चैनल के लिए मंदी से शिवाने की रिपोर्ट